सबसे पहले तो आपको video के अंदर की haighlights बता दें। तो इनमें सबसे पहला है, घर के सामने खड़ी महंगी गाड़ियां देखकर चोर करते हैं चोरी का फैसला। और दूसरा, घर की नेम प्लेट भी चोरों को अपनी ओर करती है आकर्षित। और तीसरा है, किसी त्योहार या शादी के समय चोरी को अंजाम देते हैं चोर। और चौथा, सीसीटीवी से ज़्यादा कुत्तों से चोरों को लगता है डर। और पांचवा है, पुराने चोरों में पुलिस का डर लगभग खत्म हो चुका होता है। इसी तरह छठा है, कोई चोर मुश्किल से मुश्किल लॉक को भी सिर्फ 10 सेकंड में तोड़ सकता है। और सातवां, ज़्यादातर चोर घर के बैक डोर का करते हैं इस्तेमाल। और आठवां, चोरी से बचने के लिए अब ऐसे में हमें क्या करना चाहिए। तो आइए अब video में आगे बढ़ते हैं। चोरों के तौर तरीकों पर एक साइंटिफिक स्टडी की गई है। स्टडी के मुताबिक 70% मामलों में देखा गया है कि चोर अपने घर के आसपास के घरों को ही निशाना बनाते हैं, क्योंकि उन्हें उस इलाके के रास्तों का अंदाज़ा होता है। वहीं 72% मामलों में यह भी देखने को मिला कि चोरों ने घर के सामने खड़ी महंगी गाड़ियां देखकर चोरी का फैसला किया। अब सवाल ये उठता है कि क्या आपके घर में लगी नेम, नेम प्लेट भी चोरों को आकर्षित कर सकती है? तो जवाब है हाँ, बल्कि किसी घर में चोरी करनी है या नहीं, यह तय करने के लिए चोर सबसे पहले नेम प्लेट ही देखते हैं। दरअसल लोग अक्सर नेम प्लेट पर नाम के साथ पद या प्रोफेशन भी लिखते हैं। इससे चोर अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस घर में सेंध लगानी है। घेंट यूनिवर्सिटी बेल्जियम के कुरा लार्सन और मद्रास विश्वविद्यालय के प्रोफेसर डॉक्टर प्रियंवदा की एक स्टडी रिपोर्ट में यह बातें सामने आई हैं। चोरों पर इस तरह की संभवतः यह पहली स्टडी है। रिपोर्ट के मुताबिक चोर शानदार बने घर, नेम प्लेट पर लिखे प्रोफेशन और बाहर खड़ी गाड़ी के आधार पर तय करते हैं कि किस घर में चोरी करनी है। घर चिन्हित करने के बाद वे किसी त्योहार या शादी के समय चोरी को अंजाम देते हैं। इसकी मुख्य वजह यह है कि इस दौरान लोग बैंक से कैश और ज्वेलरी निकालकर घर पर रखते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि भला इस तरह की स्टडी करने की आवश्यकता ही क्यों पड़ी? तो आपको बता दें कि इस स्टडी के पीछे शोधकर्ताओं का मुख्य उद्देश्य चोरी की सोच को समझना है, ताकि ऐसी घटनाओं पर लगाम लगाई जा सके। नेम प्लेट से चोरों को होता है कमाई का अंदाजा। शोधकर्ताओं ने 314 चोरों पर अध्ययन कर लगभग 300 पेज की एक रिपोर्ट तैयार की है। रिपोर्ट तैयार करने वाले घेंट यूनिवर्सिटी बेल्जियम के कुरा लार्सन ने बताया कि तिहत्तर फीसदी मामलों में पाया गया है कि नेम प्लेट पर लिखे प्रोफेशन के आधार पर चोर कमाई का आकलन करते हैं। सत्तर फीसदी मामलों में देखा गया है कि चोर अपने घर के आसपास के घरों को ही निशाना बनाते हैं, क्योंकि उन्हें इस इलाके के रास्ते और जगहों का अंदाजा होता है। बहत्तर फीसदी मामलों में यह देखने को मिला है कि चोरों ने घर के सामने खड़ी महंगी गाड़ी देखकर चोरी का फैसला किया। घर की बनावट और लोकेशन भी होती है चोरों के लिए अहम।
रिपोर्ट के मुताबिक चौरानवे फीसदी मामलों में देखा गया है कि चोर ऐसे घरों में नहीं जाते जिनमें हमेशा कोई न कोई रहता हो या घर में ज़्यादा चहल पहल रहती है। चोरों के लिए घर की बनावट भी बहुत मायने रखती है। सत्तानवे फीसदी मामलों में चोर ऐसे घरों को निशाना बनाते हैं जिनमें बाहर निकलने के कई रास्ते हों, तब चोर के पास भागने के कई विकल्प मौजूद होते हैं। अगर आपका घर गली का आखिरी मकान है, उसके बाद रास्ता नहीं है, तो आपके घर में चोरी की संभावना कम होगी। चोर पुलिस पेट्रोलिंग टाइम का भी ख्याल रखते हैं। चोरी के बाद चोर पकड़े जाने से बचने के लिए पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सफ़र करते हैं। कुरालार्सन के अनुसार इसका मकसद पुलिस की नाकाबंदी से बचना होता है। सीसीटीवी से ज़्यादा कुत्तों से चोरों को लगता है डर। चोरों को किसी घर में लगे सीसीटीवी से ज़्यादा वहां पर पाले गए कुत्तों से डर लगता है। सीसीटीवी से नज़र बचाने के लिए चोर उसे ढक देते हैं या ऐसी जगह से गुजरते हैं जिससे सीसीटीवी के सामने ना आए, लेकिन कुत्ता हल्की से आहट पर भी भौंकने लगता है या अनजान व्यक्ति पर हमला कर देता है। घेंट यूनिवर्सिटी बेल्जियम के कुरालार्सन ने बताया कि पहली बार चोरी करने वालों में पुलिस को लेकर भय होता है, लेकिन पुराने चोरों में पुलिस का डर खत्म हो चुका होता है। वह उनसे बचने के प्रयासों से वाकिफ होते हैं। कई पुराने चोर तो जेलों में चोरी करने की एडवांस तकनीकी भी सीख लेते हैं। सधे हुए चोरों को बड़े से बड़ा लॉक भी तोड़ने में कम परेशानी आती है। रिपोर्ट तैयार करने वाले मद्रास यूनिवर्सिटी की क्रिमिनोलॉजी विभाग की प्रियंवदा बताती हैं कि चोरों को ताला तोड़ने में ज़्यादा समय नहीं लगता है। कई मुश्किल लॉक को वो बिना किसी उपकरण की सहायता से मात्र 10 सेकंड से भी कम समय में तोड़ सकते हैं। इसके लिए उन्हें सिर्फ छोटी सी रॉड और कपड़ों की आवश्यकता होती है। ज़्यादातर चोर घर के बैक डोर का करते हैं इस्तेमाल। प्रियंवदा के अनुसार चोर ये जानते हैं कि घर के मुख्य गेट का लॉक मजबूत होता है। अमूमन ऐसे घर में प्रवेश करने के लिए चोर बैक गेट का इस्तेमाल अधिक करते हैं। घर में घुसने के बाद चोर सबसे पहले तीन जगह को टटोलते हैं, जिनमें पहला बेडरूम, दूसरा किचन और तीसरा पूजा घर है। अब ये तो थी चोरों के तौर तरीके। अब ऐसे में चोरी से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए? तो ध्यान रखें कि घर के बाहर जाते समय पड़ोसियों को जानकारी दें। लंबे समय के लिए यदि घर से बाहर जा रहे हैं तो पुलिस को सूचित करें। यहाँ पुलिस पब्लिक रिलेशन को भी मजबूत करने की आवश्यकता होती है। इससे लोगों का पुलिस के प्रति विश्वास जागृत होता है और उन्हें सूचित करेंगे। घर के सीसीटीवी का कनेक्शन अपने फ़ोन से कर लें, इससे मॉनिटरिंग में आसानी रहती है। घर के सभी हिस्सों के लॉक पुख्ता कर लें। जब आप घर में न हों तो कम से कम नकदी और आभूषण घर में रखें। आपके घर के बाहर पड़े अखबार, दूध के पैकेट, पुरानी रंगोली आदि पर चोर निगाह रखते हैं। ऐसे में अगर आप घर से बाहर जा रहे हैं तो वेंडर के द्वारा इन सेवाओं को बंद कर दें या फिर अपने पड़ोसी से इसे उठाने के लिए आग्रह करें। अपने घर में आभूषण न रखें, इन्हें बैंक के लॉकर में ही रखें। तो ये थे चोरी के तौर तरीकों पर की गई एक स्टडी और इनसे बचने के तरीके और उपाय।
यदि वीडियो आपको अच्छी लगी तो लाइक कर लें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें, साथ ही ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर करें ताकि वो भी इन जानकारियों का लाभ उठा सकें। फिर मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक आप अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें।